Hello everyone, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और यहां पर हम क्लास ट्वेल्थ के accounts पढ़ रहे हैं। आज यहां पर मैं change in profit sharing ratio among the existing partners के adjustment बताने वाली हूं। इसका इंट्रोडक्शन पार्ट मैं बना चुकी हूं, जिसमें मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया था कि किस तरह से partners पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट करते हैं और पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट करने के बाद यदि किसी तरह का कोई चेंज होता है किसमें, पार्टनरशिप डीड में, तो उसे क्या कहते हैं, रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं किसमें बता चुकी हूँ, मेरे इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में बता चुकी हूँ कि जब पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट होती है तब एक पार्टनरशिप डीड तैयार होती है जिसमें सारा एग्रीमेंट लिखा होता है दोनों partners का। लेकिन यदि दो चार पाँच सालों बाद उसमें वो कोई चेंजेस करते हैं तो उन चेंजेस को क्या कहा जाता है, रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म कहा जाता है। अब ये रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म बहुत सारे कारण होते हैं जिनके कारण होता है। पहला कि जैसा यही चैप्टर है change in profit sharing ratio, यदि कुछ रेशो डिसाइड हुआ था और बाद में उसे चेंज करना है तो भी आपका रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म होता है। किसी नए पार्टनर का एडमिशन होता है, किसी पार्टनर का रिटायरमेंट होता है, किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है, तो ऐसे कुछ कारण हैं जिसके कारण रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म होता है। मतलब फर्म तो वही होती है लेकिन जो एग्रीमेंट बनाया गया है उसमें परिवर्तन किया जाता है। तो आज यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं change in profit sharing ratio, कि यदि रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म होता है तो जो profit sharing ratio को चेंज करना है उसे किस तरह से करेंगे। तो उसे करने के कुछ adjustment होते हैं। उन adjustment में से आज जो नंबर वन वाला adjustment है उसे एक्सप्लेन करेंगे। पहले हम ये देख लेंगे कि कौन-कौन से adjustment हैं। तो देखिए, सबसे पहला adjustment है determination of sacrificing ratio and gaining ratio. मतलब हमें ये पता करना कि कौन सा पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है, कौन सा पार्टनर गेन कर रहा है, क्योंकि जब profit sharing ratio change होता है ना तो किसी ना किसी एक पार्टनर को अपने पास से अपना रेशो का कुछ पार्ट दूसरे पार्टनर को देना होता है। तो जो पार्टनर अपना पार्ट देता है उसे क्या कहते हैं, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, और जिसे मिलता है उसे क्या कहते हैं, गेनिंग पार्टनर। ये हम हमारे इंट्रोडक्शन पार्ट में समझ चुके हैं। यदि आपको फिर से समझना है तो आप इंट्रोडक्शन पार्ट जाकर पूरा अच्छे से समझ लीजिए। दूसरा पार्ट होता है अकाउंटिंग ऑफ गुडविल। जब भी profit sharing ratio change होता है तो गुडविल की भी वैल्यूएशन किया जाता है। नेक्स्ट होता है accounting of reserve, accumulated profit and loss. इन चीज़ों का भी क्या होता है, adjustment किया जाता है। उसके बाद होता है revaluation of assets and reassessment of liabilities, इसे भी हम बाद में एक वीडियो में अच्छे से समझेंगे। नेक्स्ट होता है adjustment ऑफ कैपिटल। चलिए तो देखिए क्या टॉपिक है आज हमारा, determination of sacrificing ratio and gaining ratio. ठीक है, इसमें हम sacrificing ratio और gaining ratio को पहचानेंगे। तो इसका एक फॉर्मूला होता है बच्चों, sacrificing ratio या gaining ratio निकालने का। Old profit share minus new profit share. जो पुराना प्रॉफिट शेयर है उसमें से जो नया प्रॉफिट शेयर है जो हमें चेंज करना है उसे माइनस कर दिया जाता है। जैसे यहाँ पर एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि दो पार्टनर थे, सपोज उनका नाम लिख लेते हैं अमित एंड रोहन। ठीक है, क्या नाम है उनका? अमित एंड रोहन। ये दो पार्टनर हैं, इनका profit sharing ratio था टू इस टू वन। ये ओल्ड शेयर ratio है। ठीक है, मतलब क्या है टू इस टू वन का? इन्होंने ये डिसाइड किया था जब इनकी पार्टनरशिप डीड में एग्रीमेंट हुआ था कि भैया जो भी प्रॉफिट होगा बिजनेस में उसे हम टू इस टू वन के रेशो में आपस में बांट लेंगे। अब ऐसा क्यों मैडम कि अमित को ज़्यादा है और रोहन को कम है? तो हो सकता है कि अमित ज़्यादा बिजनेस में काम करता हो और रोहन सिर्फ कैपिटल लगा के भाग गया हो, मतलब <laughs> वो ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट उसकी रही नहीं हो। और अमित सुबह से 10 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक ऑफिस में आके बैठता है, सारी डीलिंग वगैरह वही करता है। रोहन कभी-कभी चक्कर लगा लेता है ऑफिस में। तो ये डिसाइड हुआ था कि टू इस टू वन के रेशो में ये प्रॉफिट शेयर करेंगे। रोहन भी उस समय एग्री हो गया था। अब क्या हुआ, कुछ समय बाद अमित है वो भी थोड़ा कम काम करने लगा और रोहन है वो डेली ऑफिस आने लगा। ठीक है, मतलब ये तो काम कर ही रहा था पर थोड़ा सा इसने कम काम कर दिया, लेकिन रोहन है वो डेली ऑफिस आने लगा। जब रोहन डेली ऑफिस आने लगा तो अमित को लगा कि यार ये रोहन डेली ऑफिस आ रहा है तो मुझे भी अच्छे से काम करना चाहिए। तो कहने का मतलब ये कि जो अमित और रोहन दोनों इक्वली एक जैसा काम करने लगे। दोनों 10 बजे आते थे सुबह और शाम के 6 बजे तक ऑफिस में बैठ के काम करते थे। तो रोहन ने बोला कि भैया देखो, पहले तो मैं नहीं आता था लेकिन अब मैं डेली ऑफिस आता हूँ, तो तुम मुझे एक रेशो में नहीं दे सकते, तुम तो ज़्यादा ले रहे हो प्रॉफिट, तुम दो भाग ले रहे हो, तुम मुझे एक भाग दे रहे हो। तो अब ऐसा करें अपन कि वन इस टू वन मतलब इक्वली प्रॉफिट शेयर करने लग जाए, ठीक है ना। मतलब जितना भी प्रॉफिट होगा आधा मैं रखूं आधा तुम रखो। ठीक है, अमित को भी बात समझ में आई, उसने कहा ओके मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ। तो अब यहाँ पर सबसे पहले क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे क्या रेशो, ये वाला फॉर्मूला लगाकर sacrificing ratio या gaining ratio दोनों partners का। अब हमें पता कैसे चलेगा, ये मैंने मेरे इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया था कि कौन सा हमारा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है और कौन सा गेनिंग पार्टनर है। तो पहले हम इसको देखते हैं। सबसे पहले कौन है, अमित, ठीक है। इसका ओल्ड प्रॉफिट शेयर क्या है, टू बाई थ्री। सेकंड कौन है, रोहन, इसका ओल्ड प्रॉफिट शेयर क्या है, वन बाई थ्री। अब ओल्ड प्रॉफिट शेयर लिख दिया, इसमें से माइनस क्या करना है, न्यू प्रॉफिट शेयर। तो न्यू प्रॉफिट शेयर क्या हुआ, one by two, one by two, तो इसे मैंने माइनस कर दिया one by two, one by two कर दिया। यहाँ पर इनका एलसीएम निकाला फोर माइनस थ्री, तो यहाँ पर आया वन बाय सिक्स। अब इनका भी एलसीएम निकाला तो यहाँ पर आया टू माइनस थ्री, तो यहाँ पर आया माइनस वन बाय सिक्स, क्योंकि ये माइनस थ्री बड़ा है ना। तो जो नेगेटिव वैल्यू है, ठीक है, जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव है ना और ये पॉजिटिव है, तो जो नेगेटिव है वो कौन हो गया, वो हो गया हमारा गेनिंग पार्टनर। कौन हो गया वो हमारा गेनिंग पार्टनर, और जो पॉजिटिव है वो कौन हो गया हमारा sacrificing पार्टनर। ठीक है, ये आप करेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा पार्टनर। ठीक है, तो बस ये हमें पता चल गया कि कौन गेनिंग पार्टनर है कौन sacrificing पार्टनर है। तो आप कभी-कभी क्वेश्चन में तो बस इतना सा पूछ के रह जाते हैं कि भैया बताओ कौन सा sacrificing पार्टनर है कौन सा गेनिंग पार्टनर है, है ना। कभी-कभी क्वेश्चन में क्या पूछ लेते हैं कि नया रेशो नहीं दिया होता है, बस बता दिया होता है कि जो दूसरा पार्टनर है उसे इतना पार्ट दिया जाएगा। तो ऐसा एक क्वेश्चन मेरी इच्छा है कि मैं आपको करा दूं ताकि आपको आगे डिफ़िकल्टी ना हो। तो अभी इसे नोट कर लीजिए, हम जो एक क्वेश्चन करेंगे उसमें क्या देखेंगे पहले इसे नोट कर लीजिए। अब यहाँ पर हम सपोज कर रहे हैं कि ए बी सी तीन पार्टनर हैं, ठीक है, ए बी सी तीन पार्टनर है जो अपना प्रॉफिट शेयर कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इक्वली, मतलब one is to one is to one के रेशो में, ठीक है ना। ये क्या है, इनका ओल्ड प्रॉफिट शेयर है। ये जब पार्टनरशिप डीड बनी थी स्टार्टिंग में, जब इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया था, तब वो इक्वली प्रॉफिट शेयर करते थे। लेकिन अब उन्होंने डिसाइड किया कि ये जो सी है इसे क्या करेंगे, C get one fifth share of profit, ठीक है। अब वो उसे इक्वली नहीं देंगे शेयर, वो उसे सिर्फ one fifth of share of profit देंगे। अब ये बोल रहे हैं, दो चीज़ें ये हमसे पूछ रहे हैं। पहला ये हमसे पूछ रहे हैं कि न्यू profit sharing ratio निकालो, ठीक है, और दूसरा हमसे पूछ रहे हैं कि सेक्रीफाइसिंग, कौन सा पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है, और gaining ratio निकालो। ठीक है, दो चीज़ें पूछ रहे हैं ये हमसे। पहला पता पूछ रहे हैं क्योंकि नया प्रॉफिट शेयर नहीं दिया है उन्होंने, बस ये बोला है कि जो सी है वो one fifth of share of profit ले रहा है, और अब आपको बताना है कि नया प्रॉफिट शेयर क्या होगा और सेक्रीफाइसिंग या gaining ratio क्या होगा। तो आपको सेक्रीफाइसिंग या gaining ratio निकालना तो बहुत अच्छे से आता है। पुराना जो प्रॉफिट शेयर है उसमें से नया प्रॉफिट शेयर माइनस कर दो। ठीक है, अभी हमने इससे पहले ही समझा, लेकिन यहाँ पर पुराना शेयर तो दिया है one is to one is to one, मतलब one by three, one by three, one by three, ये हुआ ना, लेकिन नया नहीं दिया है, न्यू वाला जो है न्यू प्रॉफिट शेयर नहीं दिया है। तो इसे पहले हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो कैसे फाइंड करेंगे, हम अज्यूम कर लेंगे क्योंकि हमें प्रॉफिट तो पता ही नहीं है। लेट्स अज्यूम, ठीक है, हम इसमें अज्यूम कर लेते हैं कि जो हमारा प्रॉफिट है वो कितना है, क्योंकि देखिए बच्चों ये जो क्वेश्चन होते हैं ना वो इसी तरह से किए जाते हैं। तो हम यहाँ पर अज्यूम कर लेंगे, let's assume profit share, profit, let's assume profit is equal to one. हमने पढ़े हैं ना नाइन टेंथ में कि एज्यूम कर लेते हैं कि x is equal to one है, तो उसी तरह से यहाँ पे हमने एज्यूम कर दिया, let's assume profit is one. अब सी का प्रॉफिट शेयर हमको पता है वन फिफ्थ, ये हमको पता है ना, यहाँ पर सी का सिर्फ हमें प्रॉफिट शेयर पता है नया वाला वन फिफ्थ, और बाकी दो partners के नहीं पता है। तो हमें सी का पता है कि प्रॉफिट शेयर वन फिफ्थ है, तो हम क्या करेंगे, रिमेनिंग प्रॉफिट शेयर निकालेंगे। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, वन तो प्रॉफिट है, वन फिफ्थ सी का है। अब जब हम इसका एलसीएम निकालेंगे तो हमारा आएगा five minus one, four by five. तो ये क्या है हमारा, ये बचा हुआ प्रॉफिट शेयर है किसका, ए का और बी का। ठीक है, ये क्वेश्चंस को करने का यही तरीका है। अभी तो मैं एक बता रही हूँ, एक्सरसाइज में और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो रिमेनिंग प्रॉफिट शेयर क्या बचा, फोर बाय फाइव। अब हम क्या करेंगे, ये जो रिमेनिंग प्रॉफिट शेयर है इसमें किसका, दोनों partners का, ए का और बी का जो हाफ हाफ है, मतलब क्योंकि ये दो पार्टनर बचे, थर्ड का तो हमें पता चल गया कि वन फिफ्थ शेयर है, ठीक है ना, वो तो क्वेश्चन में ही दिया है। तो हम क्या करेंगे, ए एंड बी, तो यहाँ पर लिखेंगे A is new profit share four by five into one by two and B is new profit share Four by five into one by two. तो यहाँ पर आया फोर बाय टेन, यहाँ पर भी आया फोर बाय टेन। अब इसे एक बार और अच्छे से समझ लीजिए कि हमने एज्यूम किया था प्रॉफिट वन है। अब जो सी का प्रॉफिट शेयर है वन फिफ्थ क्वेश्चन में दिया हुआ था। अब हमने जब अज्यूम किया कि तीनों का मिलके जो प्रॉफिट है वो वन है, तो हमने वन में से जो सी का प्रॉफिट शेयर है वन फिफ्थ उसको माइनस कर दिया तो फोर बाय फिफ्थ निकला। तो four by fifth remaining profit share है, मतलब कौन से partners का, ए का और बी का। तो हमने क्या किया, जो फोर बाय फिफ्थ है इन दोनों partners में आधा आधा बांट दिया। तो फोर बाय फाइव का वन बाय टू आधा हुआ, four by ten, four by five का वन बाय टू आधा किया तो फोर बाय टेन। तो ये दोनों पार्टनर का नया प्रॉफिट शेयर निकल गया। पुराना सी का तो हमें पता ही है, सी का हमें पता ही है वन बाय फाइव। तो क्या हुआ, इन लोगों का हुआ नया profit share four by ten, four by ten and one by five. ठीक है, ये न्यू प्रॉफिट शेयर हुआ तीनों partners का। ठीक है, तो जब हम इसको इक्वल करना चाहेंगे तो हमारा बनेगा two is to two is to one. ठीक है ना, क्योंकि हमें इसे काटना पड़ेगा, two by five, two by five, और ये तो फाइव है, तो two is to two is to one. यहाँ तक क्लियर हो गया। तो ये नया प्रॉफिट शेयर निकल गया तीनों partners का। अब ये पूछ रहे हैं कि सेक्रीफाइसिंग और gaining ratio भी निकालना है, किसने सेक्रीफाइस किया और किसने गेन किया, हमें ये भी पता करना है। तो हमें कैसे पता चलेगा, उसका हमारे पास फॉर्मूला है ए का और बी का। ठीक है, क्योंकि सी को तो भैया वन फिफ्थ दे रहे हैं, तो ए का कैसे निकालेंगे, ओल्ड प्रॉफिट शेयर, तो ओल्ड कितना है ए का वन by three and new कितना है टू बाय फाइव। ठीक है, उसी तरह बी का ओल्ड कितना है वन बाय थ्री और न्यू कितना है टू बाय फाइव। चलिए निकालिए एलसीएम, फिफ्टीन फाइव सिक्स, तो यहाँ पर आया माइनस वन बाय फिफ्टीन, फिर यहाँ पर किया fifteen five minus six minus one by fifteen. मतलब क्या है, कोई भी पार्टनर sacrificing पार्टनर नहीं है, ये नेगेटिव में वैल्यू आ रही है तो दोनों ही पार्टनर गेनिंग पार्टनर हैं। और कम किसको मिल रहा है, कम किस मिल रहा है सी को। ठीक है, क्योंकि इनको वन बाय फिफ्टीन मिल रहा है और उसको मिल रहा है वन बाय फाइव, तो ये दोनों कौन से हो गए, ये दोनों हो गए गेनिंग पार्टनर। क्लियर हुआ? कोशिश पूरी की है मैंने कि आपको अच्छे से आ जाए, क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे। हो सकता है कि आपको पुराना प्रॉफिट शेयर नहीं दिया हो, नया दिया हो तो उससे आपको पुराना मालूम करना है। अब जैसे यहाँ पर पुराना दिया था, बता दिया था कि भैया इसको इतना पार्ट देना है प्रॉफिट का, तो आपको इस तरीके से निकालना है। तो इसको निकालने के लिए, किसको डिटरमाइन करने के लिए, sacrificing share and profit जो गेनिंग शेयर है उनको निकालने की दो तीन मेथड हैं, मतलब दो तीन तरीकों से आपसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। I hope आपको ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो गई होगी।
आज के वीडियो में हमने क्या देखा, determination of, uh, sacrificing share and gaining share. अब जो नेक्स्ट है वो है अकाउंटिंग फॉर गुडविल। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.